हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अमित और आप देख रहे हैं Allinonehelp. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे SBI YONO card के बारे में। तो दोस्तों, yono sbi की ऐप के हेल्प से आप किसी भी mobile number पर पैसे भेज सकते हैं बिल्कुल ही आसानी से। तो उसके बारे में हम आज इस वीडियो में बात करेंगे। तो सबसे पहले आप yono sbi को डाउनलोड कर लेंगे प्ले स्टोर से। प्ले स्टोर से डाउनलोड करने के बाद आपको कुछ इस तरह का आइकॉन मिलता है yono sbi का। यहाँ से दोस्तों आप किसी भी mobile number के माध्यम से, जैसे आप गूगल पे पे बैलेंस भेजते हैं वैसे आप यहाँ से भी बैलेंस ट्रांसफ़र कर सकते हैं। तो यहाँ आपको तीन ऑप्शंस मिलते हैं, login, view balance and quick pay. Login आप जेन्युइन जो लॉगिन करते हैं उसे कर लेंगे, नहीं दोस्तों यहाँ पे आपको क्विक पे पे जाकर आपको लॉगिन करना है। यहाँ लॉगिन के लिए आपको सिक्स डिजिट का एम पिन मांगा जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे एम पिन जो आपने रजिस्टर्ड किया होगा उस समय एक एम पिन क्रिएट किया है सिक्स डिजिट का, उसी एम पिन को यहाँ पे आपको डाल लेना है। तो दोस्तों जैसे ही आप यहाँ पे डालेंगे तो थोड़ा सा एरर आता है दोस्तों। फर्स्ट टाइम आप जब लॉगिन करते हैं तो आपको थोड़ा एरर आएगा। तो सेकेंड टाइम आपको फिर से वो सिक्स डिजिट का एम पिन आपको यहाँ पे डाल लेना है और डालने के बाद आपको यहाँ पे लॉगिन कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ पे लॉगिन करते हैं यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शंस ऊपर की ओर मिल जाते हैं, जैसे कि कॉन्टैक्ट, वीपीए, स्कैन और बेनिफिशरी। तो यहाँ पे दोस्तों इन सारे माध्यमों से आप ट्रांसफ़र कर सकते हैं पैसे को, लेकिन मैं यहाँ पे आपको कॉन्टैक्ट के माध्यम से बताने वाला हूँ कि कैसे आप यहाँ पे ट्रांसफ़र करेंगे किसी भी mobile number से अपने पैसे को, जैसे कि आप फ़ोनपे, गूगल पे और पेटीएम से पैसे ट्रांसफ़र करते हैं। तो यहाँ पे आपको कॉन्टैक्ट पे क्लिक करना है। कॉन्टैक्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे पे टू कॉन्टैक्ट लिखा गया है दोस्तों। यहाँ पे आप जिस नंबर पे पैसा भेजना है उस नंबर को यहाँ पे आपको डालना है, अमाउंट डालना है और नीचे आप किस पर्पस के लिए भेज रहे हैं वो डालना अगर चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं, अन्यथा नहीं भी डाल सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों आपको पे टू कॉन्टैक्ट पे यहाँ पे आप अपना mobile number डाल सकते हैं जिसे पैसा भेजना है, या तो आपको एक आइकॉन मिलता है वहाँ पे आपको क्लिक करके आपके अकाउंट नंबर पे जिसे भी आपको पैसा भेजना है यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे किसे पैसा भेजना है। तो यहाँ पे आपको फ़ोन बुक डायरी टाइप की एक आइकॉन मिलती है जहाँ पे आपको क्लिक करके अपना नंबर को सेलेक्ट करना है किन्हें पैसा आपको भेजना है। तो यहाँ पे आप जैसे ही आप नंबर सेलेक्ट कर लेंगे तो यहाँ पे उनका डिटेल्स और उनका नंबर नीचे भी शो होना शुरू हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे आपको जितना अमाउंट डालकर उन्हें भेजना है या ट्रांसफ़र करना है तो आप उतना अमाउंट यहाँ पे डालकर उन्हें भेज सकते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको सिर्फ बताने के लिए ही कर रहा हूँ, तो यहाँ पे मैं ज़्यादा नहीं एक रुपया ही ट्रांसफ़र कर कर आपको बता रहा हूँ। तो दोस्तों यहाँ से मैं अपना अमाउंट डाल लेता हूँ जो कि मैं आपको बताने के लिए कर रहा हूँ, इसलिए यहाँ पे मैं एक रुपया डाल लेता हूँ। और what is this for में यहाँ पे मैं चेक फॉर क्विक पे लिख के ऐसा कुछ दे देता हूँ। तो अगर आप लिखना चाहते हैं तो लिख सकते हैं, अगर नहीं लिखना चाहते हैं तो नहीं भी लिख सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं है। तो यहाँ पे दोस्तों हमने यहाँ पे लिख लिया है और लिखने के बाद यहाँ पे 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 हम क्लिक करेंगे। जैसे ही आप यहाँ पे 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 क्लिक करते हैं, यहाँ पे आपका जो रजिस्टर्ड नंबर होता है, जो yono sbi में जो आपका रजिस्टर्ड नंबर है, वहाँ पे एक ओटीपी आपको मिल जाता है। उस ओटीपी को आपको यहाँ पे डाल लेना है और डालने के बाद यहाँ पे आपको नीचे सबमिट के बटन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पे सबमिट के बटन पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों कि आपको यहाँ पे सक्सेस का मैसेज भी मिलना शुरू हो जाता है और आपने जो पैसे पेमेंट किए थे उनके अकाउंट में चले गए हैं mobile number के माध्यम से। तो दोस्तों इस तरह से ही आप अपने mobile number की मदद से दूसरों को अकाउंट में पैसे डाल सकते हैं। जैसे कि आप गूगल पे, फ़ोन पे और पेटीएम से पैसे ट्रांसफ़र करते हैं, वैसे ही आप यहाँ से भी ट्रांसफ़र कर सकते हैं बिल्कुल ही आसानी से। तो दोस्तों मैं आपको ये ट्रिक बताने वाला था, तो ये ट्रिक आपको कैसा लगा उसके बारे में हमें आप कमेंट कर बता सकते हैं। अगर आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि ऐसी अपडेट्स आपके आपको मिलती रहे। Thank you दोस्तों, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।